सभी को नमस्कार। rahul sankrityayan जी का जीवन परिचय। इनका नाम आधुनिक Hindi साहित्यकारों में अत्यंत आदर के साथ लिया जाता है। ये घुमक्कड़ी प्रवृत्ति वाले थे और इसी प्रवृत्ति के कारण Hindi साहित्य को समृद्ध किया। इनका जन्म अठारह सौ तिरानवे में गांव पंदहा, जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनका असली नाम केदार पांडेय था और अपनी प्रारंभिक शिक्षा इन्होंने गांव की पाठशाला में प्राप्त की थी। तत्पश्चात काशी, आगरा, लाहौर में उच्च शिक्षा ग्रहण की। सन 1930 में उन्होंने श्रीलंका जाकर के बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तब से ही ये केदार पांडेय से rahul sankrityayan बन गए थे। उन्होंने Hindi के अतिरिक्त पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, तिब्बती, चीनी, जापानी, रूसी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी आदि अनेक भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया, इसलिए उन्हें महापंडित कहा जाता था। माँ भारती के इस सपूत की मृत्यु सन उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। उन्होंने आजीवन साहित्य की रचना की। इनकी रचनाओं की बात करें तो ये एक सफल साहित्यकार की भांति अनेक विधाओं पर अपनी ले-, लेखनी पर अधिकार रखते थे। इन्होंने उपन्यास, कहानी, आत्मकथा, यात्रावृत्त, जीवनी, आलोचना, शोध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं की रचना की है। इतना ही नहीं, इन्होंने अनेक ग्रंथों का Hindi अनुवाद भी किया है। मेरी जीवन यात्रा छह भाग, दर-, दर्शन दिग्दर्शन बाईसवीं सदी, बोलगा से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। साहित्य के अतिरिक्त दर्शन, राजनीति, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विभिन्न विषयों पर इनकी लगभग 150 रचनाएं उपलब्ध हैं। rahul sankrityayan ने Hindi साहित्य की छुपी हुई सामग्री को ढूंढकर साहित्य का उद्धार कर अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया है। इनकी साहित्यिक विशेषताओं के बारे में बात करें तो उन्होंने घुमक्कड़ी शास्त्र की रचना की है। इसमें उन्होंने घुमक्कड़ी से होने वाले लाभों का सविस्तार वर्णन किया। उन्होंने यात्रा वृत्त पर प्रकाश डालते हुए मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताया है। कहने का भाव है कि मंजिल पर पहुंचने से पहले यात्रा करते समय जो अनुभव होते हैं वे अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। घुमक्कड़ी में मनोरंजन, ज्ञानवर्धन और अज्ञात स्थानों की जानकारी के साथ-साथ भाषा एवं संस्कृति का भी आदान-प्रदान होता है। घुमक्कड़ी से मनुष्य साहसी और संघर्षशील भी बनता है।
राहुल जी ने विभिन्न स्थानों के भौगोलिक वर्णनों के अतिरिक्त वहाँ के जनजीवन का सुंदर और सजीव चित्रण किया है, जैसा कि हम लहासा की ओर पाठ में पढ़ भी चुके हैं। इसे ही यदि राहुल जी के यात्रा वृत्तों की महत्वपूर्ण विशेषता कहें तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। राहुल जी को विभिन्न भाषाओं का गहन ज्ञान था। Hindi के प्रति उनका विशेष लगाव हमें दृष्टिगोचर होता है। उन्होंने अपनी रचनाओं में शुद्ध साहित्यिक Hindi का प्रयोग किया, किंतु यात्रा वृत्तों में विभिन्न विभिन्न स्थानों की बोली, भाषा आदि शब्दों का प्रयोग प्रसंग के अनुकूल किया। इससे भाषा में व्यवहारिकता और रोचकता का समावेश हुआ है। लोक प्रचलित मुहावरों का प्रयोग करके भाषा को सारगर्भित रूप भी प्रदान किया है। सुगठित वाक्य रचना के कारण उनकी भाषा काफ़ी प्रभावशाली बन पड़ती है। गंभीर भावों व विचारों को सरलता भाषा में व्यक्त करना भी उनकी भाषा शैली की एक प्रमुख विशेषता है।